दोस्तों, क्या आपके भी phonepe से आपका जो money है वो ट्रांसफ़र नहीं हो रहा है? आपके सामने कुछ इस तरीके से बार बार फेल हो जाता है, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे। हमारा यहाँ पर जो पेमेंट है बार बार फेल हो जा रहा है, जैसा कि आपको देखने को मिल रहा होगा। और ये मैंने अभी अभी यहाँ पर प्रयास किया हुआ है, जैसा कि आप देख सकते हैं चार आवर पहले, यानी कि चार घंटे पहले हमारे बैंक से कोई भी पैसा ट्रांसफ़र नहीं हो रहा था। तो मैंने इसे कैसे सॉल्व किया या आप इसे कैसे सॉल्व करेंगे, इस वीडियो के अंदर हम आपको डिटेल्स में बताएंगे कि आखिरकार ये प्रॉब्लम क्यों आती है और कैसे आती है। और मैंने अपने बैंक के कस्टमर केयर से बात भी किया है कि आखिरकार यह प्रॉब्लम कैसे फिक्स होगी या यह प्रॉब्लम हमें कैसे देखने को मिल रही है, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे। तो यहाँ पर मैंने देख सकते हैं ये एसबीआई का हमारा अकाउंट है और एसबीआई के अकाउंट से नहीं जा रहा था। उसके बाद हमारे पास यहाँ पर एक और अकाउंट है, जैसा कि आपको देखने को मिल रहा होगा बैंक ऑफ बड़ौदा का, और इस बैंक से भी हमारा पैसा नहीं जा रहा था। तो आपको बताते हैं कि आखिरकार यह प्रॉब्लम आपके पास कब और क्यों और कैसे आती है। सबसे पहले आपके सामने कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिल रहा होगा। जब आप डिटेल्स पर क्लिक करते होंगे ये तो यहाँ पर आपको मिल रहा होगा ट्रांजैक्शन फेल्ड का ऑप्शन, ये आपके सामने आ रहा होगा, जैसे आपको दिखाते हैं। इस पर हम क्लिक करके दिखाते हैं तो इस पर आपको यहाँ पर मिल रहा होगा, ये देख सकते हैं, your bank decline this payment, please contact your bank for more information, इस तरीके से कुछ आ रहा है। तो मैंने अपने बैंक के कस्टमर केयर से कांटेक्ट किया, उन्होंने बताया हुआ है कि आखिरकार क्या प्रॉब्लम है, वही आपके साथ शेयर करेंगे। जैसा कि हम आपको दिखाते हैं कि हम यहाँ से अपने इमेज में जाएंगे, यहाँ से आपको दिखाते हैं कि मैंने उनका एक स्क्रीनशॉट भी लेके रखा है। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे ये एसबीआई बैंक एटीएम का कस्टमर केयर नंबर है और यहाँ मैंने आज टुडे देख सकते हैं, टुडे और ग्यारह बज के पैंतीस मिनट पर मैंने यहाँ पर कॉल की है और यहाँ पर मैंने लगभग सात मिनट तीस सेकेंड मैंने बात किया है। उन्होंने मेरे को जो कुछ भी बताया हुआ है वही आपके साथ शेयर करेंगे और वही आपको बताएंगे। तो सबसे पहला तरीका ये है कि अगर आपके पास ये प्रॉब्लम आ रही है तो इसका सोल्यूशन ये है कि ये ऑटोमेटिक आपका सही हो जाएगा। कभी-कभी आपके बैंक में सर्वर डाउन हो जाता है जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम आ जाता है। तो आपको पता चल गया होगा कि अगर आपका ये ऑटोमेटिक आ रहा है तो आपका ये ऑटोमेटिक सही हो जाएगा। और आपको बताते हैं कभी-कभी आपके बैंक में लिमिट लग जाता है। लिमिट का मतलब ये होता है कि आपका लिमिट जब लगता है, जैसे आप अपने phonepe से या पेटीएम से या गूगल पे से कहीं से भी आप पैसा ट्रांसफ़र करते हैं, ट्रांसफ़र करने से पहले आपने अगर अपना यूपीआई पिन चेंज किया है, जैसे जो एक यूपीआई पिन होता है, जैसे अब आपको दिखाते हैं, यहाँ से चलते हैं अपने गूगल यानी कि phonepe में, phonepe में यहाँ से बैक आ जाते हैं। बैक आने के बाद बैलेंस पर क्लिक करते हैं और यहाँ से आप किसी भी अपने बैंक पर क्लिक करते हैं, ये आपका यूपीआई पिन होता है। अगर आप इसे एक बार चेंज कर देते हैं तो चेंज करने के बाद आपको क्या होता है कि आपके बैंक में लिमिट लग जाता है। यूपीआई पिन चेंज करने के बाद चौबीस घंटे तक आप सिर्फ पाँच हज़ार रुपये ट्रांसफर कर पाएंगे और चौबीस घंटे के बाद आपका जो लिमिट होता है वो हट जाता है। फिर आप एक दिन में एक लाख रुपए तक ट्रांसफर कर सकते हैं। तो अगर आपने अपने बैंक का यूपीआई पिन चेंज किया हुआ है तो आपके बैंक में लिमिट लग गया है, तो यहाँ पर आपको चौबीस घंटे का इंतजार करना होगा।
24 घंटे तक आप सिर्फ पाँच हज़ार रुपये ट्रांसफर कर पाएंगे और 24 घंटे के बाद आप एक लाख रुपए तक ट्रांसफर ट्रांसफर कर पाएंगे अपने बैंक से किसी भी बैंक अकाउंट में। तो ये हो गया दूसरा तरीका अगर आपने यूपीआई पिन चेंज किया हुआ है। अगर आपने ये कुछ भी नहीं किया है तो आपको यहाँ पर क्या करना होगा कि आपको अपने बैंक के कस्टमर केयर से कॉल करना होगा, उनसे बात करना होगा। बैंक के कस्टमर केयर से कॉल कैसे करते हैं तो आप आसानी से कर पाएंगे, या तो आप गूगल पर जा सकते हैं। गूगल पर जाने के बाद यहाँ पर आप सर्च करेंगे जो भी आपका बैंक अकाउंट हो, यहाँ पर आप सर्च करेंगे एसबीआई कस्टमर केयर नंबर, इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने आ जाएगा एसबीआई कस्टमर केयर का नंबर, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे। इसी तरीके से आपके बैंक का आ जाएगा, सिर्फ अपने बैंक का नेम डालिए और उसका डाल दीजिए कस्टमर केयर नंबर, तो आपके सामने आ जाएगा और इनसे आप कॉन्टेक्ट कर सकते हैं, फिर आपकी सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर बाय चांस ये सारा प्रोसेस आप कर चुके हैं फिर भी आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है तो आपको एक बार क्या करना है कि आपको अपने बैंक अकाउंट को यहाँ से हटा देना है, यानी कि रिमूव कर देना है, यहाँ से हटा देना है। हटाने के बाद आपको एक या दो घंटे के बाद फिर से आपको यहाँ पर इसे ऐड करना है अपने बैंक अकाउंट को और फिर आपका जो यहाँ पर ये प्रॉब्लम आ रहा है ये आपका सॉल्व हो जाएगा। और अगर आपने यूपीआई पिन नहीं चेंज किया है फिर आपका प्रॉब्लम आ रहा है तो एक बार अपना यूपीआई पिन चेंज करके भी आप चेक कर लीजिए, उसके बाद 24 घंटे के बाद आपका सारा प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो उन्होंने मेरे को यही बताया था कि आखिरकार ये प्रॉब्लम अभी सर्वर डाउन है जिसकी वजह से चल रहा है। अब आपको दिखाते हैं कि हमारे पास एक मैसेज भी आया हुआ है, तो हम इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये मैसेज आया हुआ है हमारे एसबीआई के कस्टमर केयर के नंबर से। हम इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर बताया जाता है dear customer thanks you for calling SBI and giving us the, यहाँ पर आ चुका है और हमारे पास एक ईमेल भी आया हुआ है कि आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व कर दी गई है। तो चलते हैं अपने ईमेल पर और यहाँ पर आपको दिखाते हैं कि आखिरकार वो ईमेल लगा लेते हैं जो हमारे बैंक अकाउंट में लगा हुआ है। तो ये लगा हुआ है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, थोड़ा सा नीचे आएंगे तो यहाँ पर आया हुआ है एसबीआई कस्टमर केयर सर्विस, हम इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको बताया गया है कि आपकी ये केस यानी कि ये हमारा नंबर एक जनरेट हुआ था प्रॉब्लम का, इंक्वायरी हो चुकी है हमारे अकाउंट में और आपकी ये स्टेटस हैज बीन रिसॉल्व यानी कि हमारी प्रॉब्लम सॉल्व कर दी गई है, जैसा कि आपको देखने को मिल रहा होगा। तो आप ये प्रोसेस अप्लाई करिए और आपका सारा प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा।